एक फिल्म आई थी जिसका नाम था शोले अच्छा फिल्म का नाम है शोले और उसमें आप लोगों देखा होगा कि जो हेमा मालनी है वो तांगा चला रही है और जो दर्मेंदर हैं वो साइकल चला रहे हैं और साथ में गाना भी का रहे हैं कि हाथ में चाब को होटों पेगा लियां अरे हाथ में चाब को होटों पेगा लियां तो बड़ी नखरे वालियां होती हैं तांगे वालियां अरे कोई तांगे वाली जब रूठ जाती है तो और नमकी नो जाती है हुआ है लेकर आपी पूज ने जवार नाधा जी गाया करते दे क्या बड़े़् क्यांवाइट अरे इनकी घर वाली जब् तो इनकी घरवाली जब रूट जाती है तो पूरी कनमसीन हो जाती है लेकिन वही घरवाली जब वही घरवाली जब मान जाती है तो फिल्कुल चावमीन हो जाती है लेकिन एक बात हो रहे है अरे वही घरवाली जब धोने पे आती है तो वही घरवाली जब धोने पे आती है तो वासिंग मसीन हो जाती है लेकिन आप मेरी बात सुनिये अरे पड़ी नखरे वाली जब रूट जाती है तो और नमकीनों जाती है लेकिन एसन से गाड़ी जब छूट जाती है तो एक दो तीन हो जाती है एक दो तीन हो जाती है अब आईए मेरी बात सुनें आप लोग क्या है बहुलाल भीया सुनें एक बार जब राम और लक्षमाट जी दोनों लोग और यह हमारे परम सम्वानी आद्रणी भाई साब श्री असोप मिश्रा जी जो सूपा से बता रहे हैं आपकी दरब से एक सोग रुपय का इसने आय है बाई साब को बहुत बहुत धन्यवाद है राम और लक्षमाट दोनों लोग बैठे हुए है तो लक्षमाट जी के मन में बिचार आया लक्षमाट जी बोले भाईया एक बात बताईए हम लोगों वो 14 वर्षों का बनवास मिला 13 साल तो अच्छे से कट गए कोई परेशा तो राम जी बोले नहीं जानते हो सुनो मैं बता रहा हूं चुलो 14 साल में ये भी पताएं क्यों आई उसका कारण ये है कि जब जब भी कोई भी काम प्रकरती की विरुद्ध हुआ है कोई भी काम प्रकरती की विरुद्ध किया गया तो हमेशा ऐसी आपदाएं आई है और आती रहेंगी लखनलाल वोले ऐसा कौन सा काम हो गया प्रकर्ति के विरुद्ध रामनी वोले याद करो लक्षमाण जब वो नारी आई थी और और कह रही थी कि तुम सम पुरुषना मोसम नारी सुर्पनका जबकि वो बिद्वा थी और बिद्वा को स्रंगार करना बरजित है लेकि फिर भी स्रंगार करके आई तो लखनलाल वोले आरे वो तो जूटपूर का स्रंगार किये थी रामजी बोले चाहे जूट पूट का हो चाहे सतता का है लेकर स्रंगार तो था और जब जब भी ऐसे काम होंगे तब तब धर्ती पर ऐसी विपदाएं आपदाएं आएंगी रामजी ने का हो सुनो लक्षमर कोई बिध्वानारी जब स्रंगार करती है तो कोई बिध्वानारी जब अरे स्रंगार करती है तो दोनों कुल में ताग लगा देती है कैसे दोनों कुल में ताग लगा देती है अरे पहले पी घर में पी घर यानि पिया का घर तो पहले पी घर में बंटा धार करती है फिर वो मैंके में आग लगा देती है अब याद करो जब वो हमारे सामने आई और जूट पूट का स्रंगार करके बोली कि तुम सम पुरुसना मोसम नारी आप हमसे शादी कर लीजिए तो सुनों लक्षमण जो नारी आई थी अरे काम की ज्वाला भीतर है जल्ती तो करती वो बाला सुन लो अरे गल्ती पे गल्ती गल्ती पे गल्ती किये जा रही थी कैसे और जब जब भी कोई भी नारी ऐसा करेगी वो हमेशा ऐसे ही कहलाएगी कि ससुराल में का वो जाए निगल्ती अमरत पिये पर वो जहर है उगल्ती तो लक्षमाल यह बात हमेशा गांड बांद लेना याद रखना क्योंकि विद्वाओं को सरंगार भरजित होता है और जब जब भी कोई ऐसा काम करेगा ऐसी विफदाय हमेशा आएगी तो जब भी कोई बिद्वा संगार करने के बाद अरे जब भी स्वक्षन्त हो बिहार करती है तो जब भी स्वक्षन्त हो बिहार करती है बैरागी मन में राग जगा देती है तो पहले पी घर में बनता आरे करती है फिर वो मैके में आग लगा देती है मैके में आग लगा देती है वोलिये प्रभु रामो चंत्र की जहो धन्यवाद है लेज यो भीया वार दुवा हालो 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 ठीक है अरज जी आरे ना बैया बाँ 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 जगते हैं क्या क्या थुने ला रही है बहन राकी जी वाह तागा बिल्कुल बिलुक्त हो गया है और हाथों में चाब तो क्यों अजियरा प्लै यौदर है शुर्रिया रही है ले इस बहुतेसं आप अदो हाथों में चावों होटों पे गालिया वाधे वागई मैं पहले जो फिल्मों में गीत आते थे और क्या वाधान गीत आते थे तो परिनक्रे बालियां होती हैं तांगे बालियां और कोई तांगे बाली जब रूठ जाती है कोई तांगे बाली जब रूठ जाती है हाँ और भी हसीन हो जाती है देशन से काड़ी जब छूट जाती है तो एक दो ती है कोई तांगे बाली जब रूठ जाती है कोई तांगे बाली जाती है तो एक दो ती हो जाती है यह हमारे सूपा से पधारे हुए परम पुझने हमारे आधने महराजी स्री असोक मिस्राजी की ओर से एक से एक मुत्राओं का आशीर वाद आया है मैं उनके चर्णों में नमन कर रहा हूँ उनका आशीर वाद चाहता हूँ बहु बहुत धन्यवाद है ठ्यान चाहूगा आधने महराजी टेसन से गाड़ी जब छूट जाती है तो एक दो तीन हो जाती है पहले राखी जी टुकडा बहुत अच्छा है आपका बहुत अच्छा अरे कोई विधुआ नारी जब स्रंगार करती है तो दोनों कुल में ताग लगा देती है पहले पिहर में अरे बंटा धार करती और मैके में आग लगा देती है ठीक है एक पक्छ हो गया लेके थोड़ा तूसरी ओर देखी आपने बता दिया कि जब नारी ऐसा करती है अब जहां तक बात आ जाती है भगवार राम लक्षमर और सूर्प नखा की तू बढ़ने जी बात आप कर रही है राम लक्षमर सूर्प नखा एक नख बहुत छुपी हुई बात तूम सम पुरुस नाम समुनारी रहा है यह बस यही तो बात है तूम सब पुरुस नाम समुनारी सूर्प नखा ने कहा अब उसको कहते हैं वो स्वामी तुल्सी दाश्ची ने लिख दिया है लेकिन अपने अपने तरीके से लोगवाग अर्थ लगाते हैं हमारे आजनिया दादा जो रचनाकार है विराजमान है वो सर ही ला रहे हैं चूकि वो जानते हैं उस बात को सूर्प नखा का मतलब के तुम सब पुरुस इस प्रत्वी पर तुम्हारे समान धर्व की रक्षा करने वाला पात का नास करने वाला कोई दूसरा नहीं हो मेरे समान कोई दुख्या नहीं है यह सब उस विधी का विधान है एक ठीक है आपका जो भाव है कड़पीस में वो अच्छा है सुनिएगा कोई नारी जब ऐसा करती है तो प्यार मैं पहले बंटा धार करती पर मायके में आग लगा देती है अरे सत पत्थ पे चल के बड़े बड़े हमारे विध्वार पधारे हैं हर नारी एक जैसी नहीं होती है ना सत पत्थ पे चल के धर्म को है धारती निवाती है कुल धर्म को कुपथ पे पगना धारती तो पहला की जी नारी की शक्ति वो सब कर सकती है अरे छल के भी पल को तल देती है सती कोई सती कोई जब अपने पे आ जाती है तो विधी का नियम भी पदल देती है और इतने उदाहारन है विधी के विधान को भी पलटके रख दिया है आरे भारत की नारियों ने आरे भारत की सतीयों ने अरे सती कोई जब अपने पे आ जाती है तो विधी का नियम भी पदल देती आरे सती का नियम भी पदल देती है तेकिन का लियां बदन देती है आपका फ्यारा सट्टुकणा जो आपने दिया था और आईए एक घीत मला सुन्दर आया बिल्कुल और इस जबाब की पंक्तियों पर हमारे आधने असी धर्मपाल सिंग गुंदेला जी हलो हलो सरी धर्मपाल गुंदेला जी पूर्व सरपंच ग्राम गंगायच आपकी और से बुंदेला जी की और से ये एक सो एक उत्राय प्रदत्त है परमात्मा सदा करपा बनाए रखे प्राम कर लाओ आधने बुंदेला जी को